Hello guys, welcome to Devbhoomi career point. देखिए, काफ़ी अच्छा लग रहा है बोलने में कि हमने जीके के भी 50 पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। आज ये जीके 50 पार्ट है और इसमें काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न इंक्लूड किए गए हैं। देखिए दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा 50 भाग अपलोड हो चुके हैं सामान्य अध्ययन के mcqs वाले। तो एक, एक टॉपिक में आपको कम से कम 25 से 30 क्वेश्चन मिलते हैं। तो इस हिसाब से आप लगा सकते हैं कि लगभग 1200 से 1500 क्वेश्चन आपका इस प्लेलिस्ट में अपलोड हो चुके हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये प्लेलिस्ट है आपके लिए, सभी एग्जाम्स के लिए। बात करूँ Ssc का एग्जाम हो, रेलवे का एग्जाम हो, इसके साथ सेंट्रल लेवल का कोई भी एग्जाम हो और स्टेट का भी कोई भी एग्जाम हो, हर जगह पे ये mcqs आपके काम आएंगे। तो 50वां भाग है, सभी लोग अच्छे से कमेंट करें और थोड़ा मोटिवेट करें हमें भी कि देखिए आपको कैसा लग रहा है ये सीरीज़, कैसा है, इस सीरीज़ से आपने क्या-क्या सीखा, तो प्लीज़ कमेंट करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज पार्ट 50। बड़ा मेरे को भी अंदर से काफ़ी अच्छा लग रहा है देने में। तो पहला क्वेश्चन है इसमें, ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल की दीवानी कब प्राप्त की? तो देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन तो हो गया था 1600 में ही, और इसने जब बंगाल की दीवानी प्राप्त की वो सन था 1765। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 1765। नेक्स्ट है देखिए, लाल बाल पाल में निम्नलिखित में से कौन सा नेता शामिल नहीं था? तो कौन सा नहीं था आपने बताना है। तो लाल से हो गया लाला लाजपत राय, बाल से हो गया आपका बाल गंगाधर तिलक, पाल से हो गया बिपिन चंद्र पाल, तो बच गया कौन? लाला हंसराज। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन डी लाला हंसराज, लाल बाल पाल वाले में नहीं थे। देखिए इन तीनों के जो ग्रुप था इसको बोला जाता था गरम दल, ठीक है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, आपको पता होना चाहिए, गरम दल के नेता थे ये। अगला देखिए, सम्राट अशोक के अभिलेख कहाँ से प्राप्त नहीं हुए हैं? तो ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ से सम्राट अशोक के अभिलेख नहीं मिले हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा असम। बाकी सभी जगह से उत्तराखंड, कर्नाटक, ओडिशा से सम्राट अशोक के अभिलेख प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन-कौन से राज्य समूह भाखड़ा नांगल परियोजना से लाभान्वित होते हैं? तो भाखड़ा नांगल परियोजना आपको पता है, और इसका लाभ उठाने वाले जो राज्य हैं वो हैं पंजाब, हरियाणा और राजस्थान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पंजाब, हरियाणा और राजस्थान। नेक्स्ट देखिए, बर्फानी तूफान किस तरह की आपदा है? तो बर्फ बर्फानी तूफान का मतलब है, जब आपने देखा होगा काफ़ी मूवीज में या डिस्कवरी चैनल वगैरह में देखा होगा, बर्फ जब जो बर्फीले क्षेत्र होते हैं वहाँ पे बर्फ की एक लहर उठ जाती है कभी-कभी। तो बर्फीली तूफान एक हिसाब से वायुमंडलीय एक प्रवाह है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वायुमंडलीय, ठीक है, वायुमंडलीय आपदा है, क्योंकि हवा के थ्रू ही बर्फ के कण हवा में घुलते हैं, एक चक्रवात टाइप का वहाँ पर रूप ले लेता है वो, काफ़ी तेज, ठीक है। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा तथा समुद्र तट को स्पर्श नहीं करता है? तो अब ये तो सिंपली आप लगा सकते हैं कौन सा, उत्तर प्रदेश देखिए नेपाल को टच करता है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा हो गई। पश्चिम बंगाल तो लगा है बंगा बांग्लादेश से, और समुद्र तट भी लगता है नीचे हुगली तट पे।
और असम आपको पता ही है, असम भी सीमा टच करता है कहाँ की, म्यांमार की भी करता है और साथ में बांग्लादेश की भी करता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा झारखंड, जो कि भारत के बीचों बीच में है। तो झारखंड कोई इंटरनेशनल सीमा भी स्पर्श नहीं करता और समुद्र तट भी नहीं करता। इसका आंसर होगा झारखंड। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी भारत में स्थित नहीं है? तो दिए गए ऑप्शंस में देखिए, नंगा पर्वत है, नंदा देवी है, त्रिशूल है। गुरु मंधाता जो पर्वत चोटी है वो भारत में नहीं है, गुरुला मंधाता, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन डी इसका आंसर होगा। अगला देखिए, कोरोमंडल तट पर अधिकतर वर्षा निम्न में से किसके कारण होती है? तो कोरोमंडल तट कौन सा है? देखिए मैंने आपको भारत का मैप दिया था, भूगोल वाली सीरीज दी थी, ठीक है। तो देखिए भारत का जो पश्चिमी तट है यहाँ वाला, ये तो कहलाता है मालाबार तट, केरल के आसपास वाला। कोरोमंडल तट आपका यहाँ वाला हो गया, तमिलनाडु से लेकर आंध्र प्रदेश तक जो जा रहा है तट, पूर्वी तट, ये कहलाता है कोरोमंडल तट, ठीक है। तो कोरोमंडल तट पे अधिकतर जो वर्षा होती है वो होती है चक्रवाती अवदाब के कारण। तो चक्रवाती अवदाब बनता है जिसके फलस्वरूप बादल बादलों का निर्माण होता है और काफ़ी बारिश होती है वहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद सत्रह में साफ बोला गया है जो भी छुआछूत की भावनाएं हैं इसको अंत करो, छूने वाली भावनाओं का अंत करो समाज में जातिगत, तो अस्पृश्यता के अंत से संबंधित है अनुच्छेद सत्रह, आर्टिकल सेवनटीन। नेक्स्ट देखिए, राज्य की विधान परिषद के लिए कितने सदस्य विधानसभा द्वारा चुने जाते हैं? तो देखिए विधान परिषद जैसा कि मैंने आपको बताया राज्य में भी दो अंग होते हैं विधायिका के, एक तो होता है विधानसभा और दूसरा होता है विधान परिषद। विधान परिषद उच्च सदन है राज्य विधायिका का और विधानसभा निम्न सदन है। तो विधान परिषद का कुछ चुनिंदा राज्यों में ही है ये, और विधान परिषद में जो विधानसभा द्वारा सदस्य चुने जाते हैं वो होते हैं एक तिहाई, ठीक है। तो एक तिहाई सदस्य चुन सकती है विधानसभा विधान परिषद में। तो इसका आंसर हो गया एक one by three members. Next देखिए, राष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो राष्ट्रपति के चुनाव में अगर कोई विवाद पैदा होता है तो लास्ट इस विवाद को ले जाया जाता है कहाँ पे, जो उच्च न्यायालय होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, उच्च उच्चतम न्यायालय, माफ कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट के पास ले जाया जाता है इसको। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, वहीं पे फैसला आएगा इस विवाद के बारे में, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, स्वतंत्र भारत की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी एक सर्वप्रथम घटित होने वाली घटना थी? तो देखिए ऐसे क्वेश्चन आ जाता है, इसमें आपको सन याद होनी चाहिए तभी आप इनको बना पाएंगे। तो देखिए बीमा कंपनी का राष्ट्रीयकरण ये 1950 के बाद की घटना है। भारतीय स्टेट बैंक का राष्ट्रीयकरण 1955 के आसपास हुआ था। प्रथम पंचवर्षीय योजना लागू हुई थी कब से? उन्नीस सौ इक्यावन से हुई थी। बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट आया था उन्नीस सौ उनपचास में, नाइनटीन फोर्टी फाइव में आया था, सॉरी नाइनटीन फोर्टी नाइन में आया था, उन्नीस सौ उनचास में। तो पहली घटना इसमें कौन सी हो गई? Option C, banking regulation act दी गई घटनाओं में पहली घटित होने वाली घटना थी, ठीक है, जो कि 1949 में हुई थी। बाकी सब 1950 के बाद वाली घटना है ये। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी।
अगला देखिए, किसी दी गई अवधि के लिए एक देश की राष्ट्रीय आय किसके बराबर होगी? तो देश की राष्ट्रीय आय जो होती है, अभी राष्ट्रीय आय पे मैं एक चैप्टर दूंगा आपको जल्दी ही, ये होती है देखिए उत्पादित अंतिम मूल्य, उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के बराबर होती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जो भी उत्पादन है, कहने का मतलब अभी जीडीपी, एनएनपी सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, मूल्य ह्रास क्या है सभी समझ में आएंगे तभी। तो यहाँ पे जो एक देश की राष्ट्रीय आय होती है वो इक्वल होती है किसके, उत्पादित अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित किरण युग्मों में से कौन सी प्रकृति में विद्युत चुंबकीय होती हैं? तो दी गई किरणों में से कौन कौन सी विद्युत चुंबकीय किरणें हैं प्रकृति में, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, एक्स किरणें और जो गामा किरणें होती हैं ये विद्युत चुंबकीय तरंग होते हैं। नेक्स्ट देखिए, नाखून पालिश परिमार्जक रिमूवर में क्या रहता है? तो नाखून पालिश जो कि महिलाएं यूज करती हैं नेल्स के ऊपर, इसको हटाने के लिए केमिकल यूज किया जाता है। बाय द वे उसको कलर पसंद नहीं आ रहा तो उसको लगा के जो नेल पॉलिश है वो उड़ जाती है, मतलब निकल जाती है। तो इसके लिए यूज होता है एसीटोन का, ठीक है, इसको नेल पॉलिश रिमूवर बोला जाता है एसीटोन को, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, रबड़ के व्यापारिक वल्कनीकरण में किसका प्रयोग शामिल है? तो रबड़ का व्यापारिक वल्कनीकरण क्या होता है, सबसे पहले इसको समझिए। देखिए, प्राकृतिक जो रबड़ होता है उस रबड़ को सल्फर के साथ, सल्फर का हिंदी में अर्थ हो गया गंधक, जब सल्फर के साथ गर्म किया जाता है तो इस रबड़ में तिर्यक आबंध बनता है। जिन लोगों ने केमिस्ट्री पढ़ी है वो समझ पा रहे होंगे, तिर्यक आबंध से रबड़ ज़्यादा प्रत्यास्थ और ठोस बनता है, ठीक है। तो रबड़ का व्यापारिक जो वल्कनीकरण होता है उसमें हमेशा यूज होता है किसका, सल्फर का, सल्फर मीन्स गंधक। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यही है वल्कनीकरण। वल्कनीकरण फिर से एक बार बता देता हूँ, प्राकृतिक रबड़ को गंधक के साथ गर्म करने की विधि कहलाती है वल्कनीकरण, ठीक है, समझ गए होंगे। अगला देखिए, सेविंग की क्रीम की मृदुता को निम्नलिखित में से किस एक द्वारा संवर्धित किया जाता है? तो जो सेविंग क्रीम हम यूज करते हैं अमूमन अपनी सेविंग के लिए या हम किसी बार्बर शॉप में देखते हैं, उसकी जो मृदुता मतलब सेविंग क्रीम कोमल बना देती है ना बालों को, जिसके फलस्वरूप जल्दी वो जब हम ब्लेड लगाते हैं तो जल्दी निकल जाते हैं बाल, तो मृदुता करती है। कौन सा पदार्थ सेविंग क्रीम में ऐसा होता है जो मृदुता प्रदान करता है? तो ये होता है पोटेशियम हाइड्रोकार्बन। तो उस क्रीम में पोटेशियम हाइड्रोकार्बन रहता है जो बालों को स्मूथ कर देता है, जिसके फलस्वरूप दाढ़ी आराम से बनती है, ठीक है, समझ पाएंगे फ्रेंड्स। अगला देखिए, I A F world under twenty athletics championship में स्वर्ण पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है? तो देखिए अंडर ट्वेंटी जो जूनियर जो एथलेटिक्स चैंपियनशिप हुई थी, इसकी 400 मीटर दौड़ में इतिहास बनाया और गोल्ड मेडल अपने नाम किया था। किसने? हिमा दास ने। तो हिमा दास ऐसा करने वाली पहली भारतीय बनी है जिन्होंने अंडर ट्वेंटी में 400 मीटर में इंडिविजुअल गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा हिमा दास। तो अब भविष्य में काफ़ी उम्मीद है इनसे कि भविष्य में ये प्रिपेयर होंगी और हमें एशियन गेम, कॉमनवेल्थ और ओलंपिक में मेडल दे सकें, हम यही आशा करते हैं। तो काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी पिछड़े एरिया से आते हैं हिमा दास, उसके बावजूद उन्होंने ये मुकाम हासिल किया, अच्छा लगता है ऐसा देख के। अगला देखिए, फ्रांस ने फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2018 फाइनल में किस देश को हराकर यह ट्रॉफी जीती है? तो देखिए मैंने फीफा वर्ल्ड कप की पूरी आपको वीडियो दी थी, जिसने नहीं देखी है मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा फीफा वर्ल्ड कप की, एक बार देख लीजिए, सभी चीज़ें पता चल जाएंगी। विजेता, उप विजेता, गोल्डन बॉल किसे मिला, गोल्डन ग्लव्स किसे मिला, गोल्डन बूट किसे मिला, सभी चीज़ें जानना जरूरी है क्योंकि ये क्वेश्चन बनेंगे आने वाले Ssc के एग्जाम में हो या रेलवे के एग्जाम में हो और या स्टेट लेवल का एग्जाम हो, ठीक है। तो फ्रांस ने किसको हराया था फाइनल में? क्रोएशिया को। तो क्रोएशिया को हराया था, जो कि एक छोटा सा देश है क्रोएशिया यूरोप का, और 40 लाख की मात्र आबादी है, लेकिन फिर भी फाइनल में पहुंचा ये देश, लेकिन फ्रांस के सामने पस्त हो गया देश। तो फ्रांस ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में जीता था लास्ट टाइम, और उसके बाद 2018 में, ठीक है। तो 20 साल बाद फ्रांस ने फिर से फीफा वर्ल्ड कप अपने नाम किया। अगला देखिए, किस विटामिन का रासायनिक नाम नियासिन है? तो नियासिन किसका नाम है यहाँ पे? तो देखिए विटामिन सी, विटामिन सी का विटा जो रासायनिक नाम है वो है एस्कॉर्बिक अम्ल, ठीक है। विटामिन बी बी ट्वेल्व को बोला जाता है साइनोकोबालामिन, ठीक है। विटामिन ई को बोला जाता है टोकोफेरॉल, और विटामिन बी फाइव को बोला जाता है नियासिन। तो इसका आंसर हो गया vitamin B five, option D is the right answer. Next देखिए, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र होता है? तो बुद्धि और चतुराई जो हमारा दिमाग सोचता है वो कौन सा भाग होता है मस्तिष्क का, यह सब पूछा जा रहा है। तो ये होता है प्रमस्तिष्क। मस्तिष्क को तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है। अभी अभी जो साइंस वाली वीडियोज़ आएंगी वहाँ पे अगर डिस्क्रिप्टिव मैं दे पाऊँगा आपको तो अच्छे से समझाऊंगा। पूरी मस्तिष्क की मैं संरचना के साथ आपको बताऊंगा, कौन सा मस्तिष्क कौन सा, अग्र मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क, मेडुला ऑब्लांगेटा, सभी चीज़ें पढ़ेंगे हम यहाँ पे। तो बुद्धि एवं चतुराई का जो केंद्र होता है ये याद रखेंगे आप, प्रमस्तिष्क होता है। अगला देखिए, इंसुलिन के अतिस्रावण से कौन सा रोग होता है? देखिए शब्दों को समझिए पहले। अतिस्रावण का मतलब होता है ज़्यादा। अगर बॉडी में इंसुलिन हार्मोन ज़्यादा स्रावित होगा तो इससे कौन सा रोग हो जाता है? हाइपोग्लाइसीमिया, ठीक है, ध्यान रखेंगे, हाइपोग्लाइसीमिया रोग हो जाता है। और यहीं पे अगर दिया जाता इंसुलिन के अल्प स्रावण से, अल्प मतलब कम, जब इंसुलिन कम निकलता है बॉडी में तो क्या हो जाता है? मधुमेह, डायबिटीज हो जाती है। तो इंसुलिन का बैलेंस बहुत ज़रूरी है शरीर में। अगर कम होगा इंसुलिन हार्मोन शरीर में तो डायबिटीज हो जाएगी, और ज़्यादा होगा तो हाइपोग्लाइसीमिया हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, अतिस्रावण से हो जाता है हाइपोग्लाइसीमिया। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा समय का मात्रक नहीं है? तो समय का मात्रक कौन सा नहीं है? देखिए इसमें ध्यान रखेंगे, लीप वर्ष है समय का मात्रक, सौर मास भी समय का मात्रक है, वर्ष भी समय का मात्रक है, लेकिन जो प्रकाश वर्ष है यह दूरी का मात्रक है, ठीक है। प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को ही एक प्रकाश वर्ष बोला जाता है, ठीक है। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है दस की घात पंद्रह किलोमीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये है प्रकाश वर्ष का फॉर्मूला, दस की घात पंद्रह मीटर होता है, माफ़ कीजिएगा, एक प्रकाश वर्ष बराबर। तो अच्छे से इन चीज़ों को याद रखना है आपने। तो लीप वर्ष, सौर मास, वर्ष सभी समय के, सॉरी माफ़ कीजिएगा, ये समय के मात्रक है और प्रकाश वर्ष जबकि दूरी का मात्रक है। नेक्स्ट देखिए, नेटवर्किंग शब्दावली में हैंड शेकिंग का अर्थ क्या है? तो नेटवर्किंग शब्दावली, जो नेटवर्किंग है आज की डेट में, जो भी यहाँ पे बात हो रही है लैन की, वैन की, तो उसमें हैंड शेकिंग का अर्थ होता है कंप्यूटर को हब के साथ जोड़ना। जो भी हब है वहाँ पे लोकल हब, उसके साथ कंप्यूटर का जोड़ना ही हैंड शेकिंग कहलाता है, ठीक है, महत्वपूर्ण है भी। नेक्स्ट देखिए, उत्तर भारत में प्रचलित शास्त्रीय लोक नृत्य कौन सा है? तो देखिए सबसे पहले कथकली केरल का है, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, मोहिनीअट्टम केरल का है, बचा इसमें कथक। तो कथक जो है उत्तर भारत का प्रसिद्ध शास्त्रीय लोक नृत्य है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कथक। तो फ्रेंड्स ये थे देखिए टॉप फाइव थाउजेंड जीके का आज पार्ट फिफ्टी भी कवर कर लिया। देखिए ये पचास पार्ट अपलोड हो चुके हैं चैनल पे, इसके लिए प्लीज़ अपनी प्रतिक्रिया दें वीडियो पे, आपको ये सफ़र कैसा लगा। जल्दी ही आगे के पार्ट भी कंटिन्यू किए जाएंगे। अच्छे से स्टडी कीजिए, कोई भी डाउट होता है, कोई भी क्वेश्चन होता है, कमेंट कीजिए मुझे, या हमारे फेसबुक पेज पे डायरेक्टली मुझे मैसेज कीजिए, अपना नंबर सेंड कीजिए। टाइम मिलते ही मैं हमेशा कॉल करता हूँ अपने स्टूडेंट्स को, तो आपको भी करूँगा। So thank you for watching guys, please do like and share. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।